माहुरी वैश्य मंडल की ओर से शनिवार को बेंगाबाद प्रखंड के कर्णपुरा स्थित मीटवे ग्रीन में माहुरी मिलन समारोह का आयोजन किया गया। यहां कार्यक्रम के दौरान समाज की ओर से सबसे पहले कार्यक्रम की संयोजिका भाजपा नेत्री शालिनी वैश्य खियार का स्वागत श्री राम का पट्टा देकर और फूल माला पहनाकर किया गया, जिसके बाद समाज के नवनिर्वाचित अध्यक्ष गोपाल दास भदानी और सचिव अरुण कुमार गुप्ता का स्वागत किया गया। कार्यक्रम के दौरान कई तरह की खेलकूद और सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। साथ ही सभी लोगों ने समाज को एक सूत्र में पिरोकर गति के साथ आगे ले जाने की बातें कही। इस बाबत भाजपा नेत्री शालिनी वैश्य खियार ने कहा कि सामाजिक मिलन का कार्यक्रम आयोजित कर समाज को सकारात्मक ऊर्जा के साथ आगे बढ़ाने को लेकर चर्चा की गई। साथ ही कई तरह के कार्यक्रम आयोजित हुए हैं, जिसमें लोगों ने बड़े ही उत्साह के साथ हिस्सा लिया। अध्यक्ष गोपाल दास भदानी ने कहा कि सेवा भाव में इस समाज के लिए कार्य करूंगा और कार्यों में गति देने का भी काम करूंगा। मौके पर वरिष्ठ अध्यक्ष राजकुमार चरण पहाड़ी, महामंडल के राजेंद्र तरवे, सुजय राज भदानी, हबलू गुप्ता, प्रतिमा सेठ, कंचन देवी समेत समाज के सैकड़ों लोग मौजूद थे।
में माहुरी मिलन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। यह एक सामाजिक मिलन का कार्यक्रम था जिसमें हम सभी स्वजातीय लोग इकट्ठा हुए और सुबह से ही सांस्कृतिक कार्यक्रम, खेलकूद के कार्यक्रम चल रहे थे। अभी अध्यक्ष और सचिव जो हमारे चुने गए हैं, इनका हमने सम्मान किया। इसके पूर्व बच्चों के लिए अलग अलग वर्ग के लोग आपस में मिले जुले और एक विचारधारा को लेकर आगे बढ़े। वो विचारधारा होनी चाहिए विकास की विचारधारा। हम आगे की ओर अग्रसर हो, ताकि एक दूसरे को पीछे खींचने का कार्य करें। अपने Giridih को लेकर आगे बढ़े। एक रेल की सुविधा मैंने बार बार बोला है कि यहाँ नहीं है, उसके लिए मैं हमेशा प्रयासरत रहती हूँ। आगे भी कई कार्यक्रम मैं इस ओर लेकर आऊँगी। तो हमारा Giridih आगे बढ़ना चाहिए, झारखंड आगे बढ़ना चाहिए। हमारा देश आज नरेंद्र मोदी जी की, प्रधानमंत्री जी की अगुवाई में आगे बढ़ रहा है, तो ऐसे ही हम सब आगे बढ़ें। इसी सोच के साथ मैं आप सभी का धन्यवाद करती हूँ।
ये मैं सभी समाज के और पूरे Giridih वासियों को बधाई देना चाहता हूँ। अभी कर्णपुरा मिडवे ग्रीन में जो प्रोग्राम किया है, बहुत अच्छा रिसोर्ट है, छोटा सा ही है पर बहुत अच्छा सुंदर है। और मैं सेवा भाव से अपने समाज में आया हूँ और मैं उत्कृष्ट कार्य करने की पूरी कोशिश करूँगा। जिस दिन से जीता हूँ उस दिन से मैं कोशिश कर रहा हूँ नित्य प्रतिदिन कुछ कुछ नया जो छूट गया है, मेरे मंडल स्थिर हो चुके थे, उसको मैं गति देने की कोशिश कर रहा हूँ। और मैं मीडिया का भी आभार व्यक्त करता हूँ। तो आप लोग इतने दूर चल के आए और हम लोगों को मौका दिया दो शब्द कहने के लिए। मैं सभी का आभार व्यक्त करता हूँ। जितनी माताएं बहनें आई हैं सब बहुत इंजॉय की यहाँ पर। हर वर्ग के लोग भी आए, हमारे सारे सहयोगी साथ में भी खड़े हैं और भी लोग हैं जो हमारे नए मंत्रिमंडल में जो काम करेंगे, हमारे काम तो कंधा से कंधा मिला के काम करेंगे, उन सबका भी आभार व्यक्त करता हूँ। जय माँ माता।